इस वीडियो में हम विभाज्यता यानी divisibility के प्रश्न करेंगे, जो आपके लिए बहुत उपयोगी होंगे। यहाँ पर पूछा गया है कि वो सभी संख्याएँ जो 12 और 20 से विभाज्य हैं, वो और किस संख्या से पूर्णतः विभाजित होंगी। ध्यान रखें कि अगर कोई संख्या 12 और 20 से पूर्णतः विभाजित होती है तो वो संख्या इनके अभाज्य गुणनखंड यानी कि प्राइम फैक्टर से भी पूर्णतः विभाजित होगी। आइए अब इनके अभाज्य गुणनखंड निकालते हैं। 12 का अभाज्य गुणनखंड होगा दो गुणा छह और छह बराबर दो गुणा तीन, तो ये 12 के अभाज्य गुणनखंड हैं। यानी कि कोई भी संख्या जो 12 से विभाजित होती है वो दो गुणा दो गुणा तीन से भी अवश्य विभाजित होगी। तो इसके अभाज्य गुणनखंड हैं दो गुणा दो गुणा तीन और कोई भी संख्या जो 12 से विभाजित होती है वो 20 के अभाज्य गुणनखंड से भी अवश्य विभाजित होगी। अब 20 के अभाज्य गुणनखंड निकालते हैं। 20 बराबर दो गुणा दस और 10 बराबर दो गुणा पांच, यानी कि कोई भी संख्या जो 20 से विभाजित होती है वो अवश्य ही इसके अभाज्य गुणनखंड दो गुणा दो गुणा पांच से विभाजित होगी। या हम कह सकते हैं कि उस संख्या के अभाज्य गुणनखंड में दो गुणा दो गुणा पांच होना चाहिए। 12 और 20 दोनों से विभाजित होने के लिए उस संख्या का अभाज्य गुणनखंड दो गुणा दो गुणा तीन गुणा पांच होना चाहिए। अगर आप इसको 20 से विभाजित करते हैं, 20 बराबर दो गुणा दो गुणा पांच, तो 2 से 2 कट जाएगा और 5 से 5 कट जाएगा और केवल 3 बचेगा, यानी कि ये 20 से पूर्णतः विभाजित होता है। और अगर आप इसको 12 से विभाजित करते हैं, यानी कि दो गुणा दो गुणा तीन से विभाजित करते हैं, तो 2 और 3 कट जाएंगे और केवल 5 बचेगा, यानी कि ये 20 और 12 दोनों से विभाजित होता है। और यहां संख्या है 60। दो गुणा दो बराबर चार, चार गुणा तीन बराबर बारह, बारह गुणा पांच बराबर साठ। वास्तव में ये संख्या 12 और 20 का लघुत्तम समापवर्त्य यानी कि लीस्ट कॉमन मल्टीपल है और केवल 60 ही एकमात्र संख्या नहीं है जो 12 और 20 दोनों से विभाजित होती है। आप इसकी गुणा कई और गुणनखंड से कर सकते हैं। मैं इनको A, B और C कह रहा हूं, लेकिन 60 वो सबसे छोटी संख्या होगी जो 12 और 20 दोनों से विभाजित होती है और इसके बाद कोई भी बड़ी संख्या इन दोनों से विभाजित हो सकती है। आइए अब प्रश्न का उत्तर लिख देते हैं। प्रश्न है कि वो सभी संख्याएं जो 12 और 20 से पूर्णतः विभाजित हो जाती हैं, वो और किस संख्या से पूर्णतः विभाजित होंगी? हमको नहीं पता है कि ये कौन सी संख्याएं होंगी। ये कुछ भी हो सकती हैं। ये एक भी हो सकती है, ये संख्या 60 भी हो सकती है, 120 भी हो सकती है। इसलिए वो संख्याएं जिनके द्वारा 60 को विभाजित किया जा सकता है वो होंगी दो। दो बिल्कुल सही उत्तर है।
दो से दो गुणा दो गुणा तीन गुणा पाँच को विभाजित कर सकते हैं। दो गुणा दो से भी इसको विभाजित कर सकते हैं, क्योंकि दो गुणा दो भी इस गुणनखंड में है। तीन से भी विभाजित कर सकते हैं। दो गुणा तीन से भी इसको विभाजित कर सकते हैं। मैं इसको लिख देता हूँ। ये चार है, ये छह है। मैं यहाँ पर इन संख्याओं के सभी संयोजन यानी कि कॉम्बिनेशन लिख सकता हूँ। हम तीन गुणा पाँच से भी इसको विभाजित कर सकते हैं। आप इन अभाज्य गुणनखंड को देखिए और इनके किसी भी संयोजन यानी कि कॉम्बिनेशन द्वारा आप ऐसी किसी भी संख्या को विभाजित कर सकते हैं जो 12 और 20 दोनों से विभाजित होती है। ये एक बहुविकल्पीय प्रश्न था और यहाँ पर विकल्प थे सात, नौ, बारह और आठ। सात इन अभाज्य गुणनखंड में कहीं नहीं है। अब नौ को देखते हैं। नौ होता है तीन गुणा तीन, यानी कि दो बार तीन होने चाहिए। यहाँ केवल एक ही तीन है, इसलिए नौ और सात नहीं हो सकते हैं। बारह होता है चार गुणा तीन, या हम कह सकते हैं कि बारह बराबर दो गुणा दो गुणा तीन, और यहाँ अभाज्य गुणनखंड में दो गुणा दो गुणा तीन है। दो गुणा दो गुणा तीन बराबर बारह, यानी कि बारह सही है। और आठ होता है दो गुणा दो गुणा दो, यानी कि तीन बार दो। यहाँ केवल दो बार ही दो है, यानी कि आठ सही उत्तर नहीं है। आइए अब एक और प्रश्न हल करके देखते हैं। हम पिछले प्रश्न जैसा प्रश्न ही हल करते हैं। मैं यहाँ पर प्रश्न लिख देता हूँ। प्रश्न है कि वो सभी संख्याएँ जो 9 और 24 से विभाजित होती हैं और किस संख्या से विभाजित होंगी? तो सबसे पहले हम 9 और 24 के अभाज्य गुणनखंड निकालते हैं। वास्तव में हम 24 का लघुत्तम समापवर्त्य निकाल रहे हैं। 9 के गुणनखंड हैं तीन गुणा तीन और 24 के अभाज्य गुणनखंड हैं दो गुणा बारह। बारह बराबर दो गुणा छह और छह बराबर दो गुणा तीन, यानी कि कोई भी संख्या जो 9 से विभाजित होती है उसमें 9 का अभाज्य गुणनखंड तीन गुणा तीन होना चाहिए। और कोई भी संख्या जो 24 से विभाजित होती है उसमें तीन दो होने चाहिए, यानी कि दो गुणा दो गुणा दो और कम से कम एक तीन होना चाहिए। हमारे पास पहले से ही एक तीन यहाँ पर है, यानी कि ये संख्या 9 और 24 दोनों से विभाजित होगी और यहाँ संख्या है बहत्तर। ये संख्या है बहत्तर। अगर ये एक बहुविकल्पीय प्रश्न है तो देखते हैं कि इसके कौन-कौन से विकल्प दिए गए हैं। यहाँ पर विकल्प हैं 16, 27।
पाँच, ग्यारह और नौ। अगर आप सोलह के अभाज्य गुणनखंड करते हैं तो ये होंगे दो गुणा दो गुणा दो गुणा दो, यानी कि चार बार दो। और यहाँ पर चार बार दो नहीं है। इसके बाद भी कोई संख्या हो सकती है, मगर हम यहाँ इन्हीं संख्याओं को देखेंगे, क्योंकि 9 और 24 से विभाजित होने वाली संख्या के लिए यही अभाज्य गुणनखंड है। तो 16 सही उत्तर नहीं है और 27 बराबर तीन गुणा तीन गुणा तीन, यानी कि इस अभाज्य गुणनखंड में तीन बार तीन होना चाहिए, लेकिन यहाँ पर केवल दो बार ही तीन है, इसलिए यह भी गलत है। अब पाँच, यहाँ पाँच कहीं भी नहीं है, इसलिए यह भी गलत है। और ग्यारह भी एक अभाज्य संख्या है, यहाँ पर ग्यारह कहीं भी नहीं है, इसलिए यह भी गलत है। और नौ बराबर तीन गुणा तीन, और प्रश्न से ही स्पष्ट है कि कोई भी संख्या जो नौ और चौबीस से विभाजित होती है, वो नौ से तो विभाजित होगी ही, यानी कि नौ सही उत्तर है। और अगर आठ भी एक विकल्प होता तो यह भी सही उत्तर होता, क्योंकि आठ बराबर दो गुणा दो गुणा दो, और यहाँ पर भी दो गुणा दो गुणा दो है। चार भी सही उत्तर होता, क्योंकि चार बराबर दो गुणा दो। छह भी सही उत्तर होता, क्योंकि छह बराबर दो गुणा तीन। अठारह भी सही उत्तर होता, क्योंकि अठारह बराबर दो गुणा तीन गुणा तीन, यानी कि कोई भी संख्या जो इन अभाज्य गुणनखंड द्वारा बनी हो तो उस संख्या से हम ऐसी किसी भी संख्या को विभाजित कर सकते हैं जो 9 और 24 दोनों से विभाजित होती हैं। हम आशा करते हैं कि आपको ये समझ आया होगा।